आगामी सीजन को देखते हुए स्टार्च कारखानों की मांग बढ़ने के कारण मक्का की कीमतें इन दिनों नई ऊंचाई पर हैं। जयपुर मंडी में मक्का पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल घटाकर बोली गई। पोल्ट्री फार्म्स के लिए मक्का छब्बीस सौ से साढ़े छब्बीस सौ रुपये प्रति क्विंटल बोली जा रही है। वहीं गुजरात में मक्का के भाव साढ़े पच्चीस सौ रुपये के आसपास हैं। भारत में गेहूं, चावल के बाद मक्का तीसरी महत्वपूर्ण फसल के तौर पर विकसित है। मुर्गी पालन क्षेत्र में मक्का की बढ़ती मांग को देखते हुए किसानों को अच्छा फायदा होने की संभावना है। मक्का कारोबारियों के अनुसार पिछले आठ वर्ष के दौरान मक्का का न्यूनतम समर्थन मूल्य तैंतालीस फीसदी बढ़ गया है। इसके साथ ही मक्की का उत्पादन बढ़ने से किसानों को काफी लाभ हुआ है। भोजन के साथ ही मुर्गी पालन और एथेनॉल उत्पादन सहित विभिन्न क्षेत्रों में मक्की का इस्तेमाल होने से न केवल भारत में बल्कि विश्व में भी इस फसल की लोकप्रियता तेजी से बढ़ी है। केंद्र सरकार ने वर्ष 2022-23 के लिए मक्का का MSP उन्नीस सौ बासठ रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया है, जबकि वर्तमान में मक्की का बाजार भाव पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के पास है, यानी मक्का MSP से लगभग छह सौ रुपये प्रति क्विंटल ऊंचा बिक रहा है। वर्ष 2021-22 में भारत में 33 मिलियन टन मक्का की पैदावार हुई थी, जबकि वर्ष 2022-23 में साढ़े इकतीस मिलियन टन मक्की का उत्पादन होने का अनुमान लगाया गया है। राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश में नई मक्के की आवक अक्टूबर से प्रारंभ होगी। वैसे भी मक्का के भाव चावल और बाजरे से भी महंगे हो गए हैं, लिहाजा पोल्ट्री फार्म्स और स्टार्च मिलों में मक्का की डिमांड घटी है। परिणामस्वरूप मक्का के भावों में आगे मंदी के आसार दिखाई दे रहे हैं। स्टॉक स्टॉक की बिकवाली के कारण भी वर्तमान में मक्का के भाव नीचे आए हैं। Bureau report, market times TV.